Hello friends, welcome to food fest with family and friends. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ masala mirchi की recipe. आप इसे masala mirchi भी कह सकते हैं, mirchi fry भी कह सकते हैं या मिर्ची का इंस्टेंट अचार भी कह सकते हैं। यह मिर्ची की इतनी टेस्टी recipe है कि अगर आप इस तरीके से मिर्ची बनाएंगे तो आप रोज़ इसी तरीके से मिर्ची बनाकर खाएंगे, चाहे आप साथ में कोई भी सब्जी बनाएं। ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी recipe है। इसे आप पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ या चावल के साथ किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं टेस्टी सी recipe. तो इसके लिए मैंने यहाँ पर सात आठ लिए हैं। यहाँ पर देखिए इस तरीके से थोड़ी सी मोटी मिर्ची, हरी मिर्च ली है और इनकी हमने डंडी हटा दी है और इन्हें अच्छे से पानी से वॉश करके इनका पानी सुखा लिया है। और अब इसे इस तरीके से मैंने चार टुकड़ों में कट किया है। आप चाहें तो इसे और भी छोटे टुकड़ों में कर सकते हैं या सिर्फ एक ही चीरा लंबाई में भी लगाकर छोड़ सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसे चार टुकड़ों में एक एक मिर्ची को कट कर लिया है। और ये देखिए हमारी सारी मिर्ची अब कट हो चुकी हैं। और अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई में दो से तीन टेबल स्पून ऑयल गर्म होने रख दिया है। और मैंने यहाँ पर लिया है ये पचफोरन। ये देखिए पांच चीज़ों से बना हुआ है, जीरा, सौंफ, अजवाइन, मेथी और कलौंजी। ये मैंने एक चम्मच लिया है। आप रेशियो के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा बराबर मात्रा में भी ले सकते हैं या सिर्फ जीरा भी ले सकते हैं अगर आपके पास ये सब चीज़ें नहीं है तो। और इनके तड़कने पर फिर मैंने इसमें डाल दी है मिर्ची और इन्हें थोड़ी देर हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। और इन्हें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इन्हें हल्का सा ही फ्राई करना है। इनका क्रंचीनेस भी रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करनी है हमें ये। ये देखिए थोड़ी थोड़ी फ्राई होने लगी हैं और फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है। ये देखिए फ्राई हो चुकी है जितना हमें चाहिए। ये देखिए जितनी हमें चाहिए उतनी मिर्ची हमारी फ्राई हो चुकी है। हमें बस इतना ही चाहिए, हमें इनका क्रंचीनेस ख़त्म नहीं करना है। और अब हम फ्लेम कर देंगे बिल्कुल लो, और लो फ्लेम पर अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मैंने यहाँ पर डाला है आधा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक, और साथ में लिया है वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, और लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, और ली है वन फोर टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। आप लाल मिर्च पाउडर स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है सौंफ, पिसी हुई सौंफ हल्की सी दरदरी, और एक चम्मच ली है। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो पंचफोरन से और सौंफ से इसमें बहुत टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, बिल्कुल अचार जैसा फ्लेवर आएगा। बस इन्हें देखिए लो फ्लेम पर ही हल्का सा चला के मसाले हमें फ्राई कर लेने हैं। मिर्ची तो पहले से ही फ्राई हो रखी थी। और अब हम कर देंगे गैस बंद। और मैंने एक नींबू लिया है, उसको अच्छे से निचोड़ के मिर्ची में डाल दिया है।
ये देखिए फटाफट ये recipe बनकर तैयार हो जाती है, पाँच मिनट से ज़्यादा टाइम लग ही नहीं सकता इसमें। ये देखिए हमने एक पूरा के पूरा एक नींबू हमने इसमें निचोड़ कर डाल दिया है और उसे हल्का सा मिक्स कर लेंगे। और देखिए नींबू पूरे अच्छे से मिर्चों में एब्जॉर्ब हो जाएगा और फिर इससे जो इसका चटपटापन, खट्टापन, ये सब मिक्स होकर जो recipe बन के आएगी ना, बहुत ही टेस्टी होती है। आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। बस ये है कि आपको कंट्रोल करके कम खानी है, बहुत ज़्यादा भी नहीं खा लेनी है। ये देखो कितनी टेस्टी लग रही है हमारी masala mirchi की recipe. और आप इसे थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में भी बनाकर स्टोर करके भी फ्रिज में रख सकते हैं कुछ दिन के लिए। और ये हमारी masala mirchi देखिए बनकर तैयार हो गई हैं और ये जितनी देखने में चटपटी और टेस्टी लग रही हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइए recipe और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी recipe कैसी लगी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.